हाँ जी, गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। स्टूडेंट्स, एट्थ क्लास में आप सबका स्वागत है। आज दिनांक 10 अप्रैल 2020 के दिन मैं आपको हिंदी व्याकरण का जो प्रकरण है संज्ञा, वह करवाऊंगी। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब इसको सब अच्छे से समझेंगे। तो स्टूडेंट्स, संज्ञा को सबसे पहले ये देखिए कि संज्ञा को हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं, तो संज्ञा को हम इंग्लिश में नाउन बोलते हैं। अब देखेंगे हम संज्ञा की परिभाषा। किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, जानवर, भाव, गुण आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। जैसे राम व्यक्ति का नाम है, पुस्तक वस्तु है, भरतपुर स्थान है, गर्मी का भाव है, गर्मी और सर्दी ये भाव के नाम है। तो किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, जानवर, भाव, गुण आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। ये थी स्टूडेंट्स संज्ञा की परिभाषा। अब देखते हैं काइंड्स ऑफ नाउन यानी संज्ञा के भेद। संज्ञा के निम्नलिखित पांच भेद हैं। कितने हैं? पांच। पहला है व्यक्तिवाचक यानी प्रॉपर नाउन, जातिवाचक कॉमन नाउन, भाववाचक एब्स्ट्रैक्ट नाउन, समुदाय या समूहवाचक कलेक्टिव नाउन और पांचवा है द्रव्यवाचक यानी मटेरियल नाउन। तो व्यक्तिवाचक संज्ञा यानी प्रॉपर नाउन की परिभाषा देखिए। जिस संज्ञा से किसी एक ही व्यक्ति, वस्तु या स्थान विशेष का बोध हो, देखिए यहाँ व्यक्ति, वस्तु या स्थान विशेष का बोध हो, उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे ये व्यक्तियों के नाम दिए हुए हैं, दिशाओं के नाम हैं, देशों के नाम हैं, राष्ट्रीय जातियां हैं, नदियों के नाम दिए हुए हैं, समुद्रों के हैं, पर्वतों के, नगरों के नाम हैं, समाचार पत्रों के नाम हैं, पुस्तकों के नाम हैं, दिनों के नाम, महीनों के नाम, ग्रह नक्षत्रों के नाम और त्योहारों के नाम। तो स्टूडेंट्स ये जो सारे हैं ये व्यक्तिवाचक संज्ञा के उदाहरण हैं कि व्यक्ति विशेष का नाम है, कोई दिशा है। इसका अर्थ ये होता है, व्यक्तिवाचक संज्ञा का अर्थ ये होता है कि जो दुनिया में एक ही है। तो आगे देखेंगे जातिवाचक यानी कॉमन नाउन। जो संज्ञा शब्द किसी एक ही प्रकार के व्यक्ति या वस्तु का बोध कराते हैं उन्हें जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे मनुष्य, अगर यहाँ मनुष्य का नाम दिया होता ना, जैसे यहाँ राम था तो ये क्या था, व्यक्तिवाचक, लेकिन यहाँ मनुष्य तो मनुष्य कोई भी हो सकता है। पहाड़, पहाड़ अगर हिमालय दिया होता नाम तो व्यक्तिवाचक था, लेकिन यहाँ जाति है। नदी, भाई, बहन, मामा, चाचा, बेटा, बेटी, माता, पिता, मंत्री, पंडित, जुलाहा, ये जो सब हैं स्टूडेंट्स ये इनके उदाहरण हैं। तो इनमें सब में क्या है, जातिवाचक संज्ञा है। फिर है भाववाचक यानी एब्स्ट्रैक्ट नाउन। जिन संज्ञा शब्दों से किसी व्यक्ति, वस्तु और स्थान के गुण, दोष, धर्म, अवस्था और भाव आदि का बोध हो उन्हें भाववाचक संज्ञा कहते हैं। मतलब धर्म, गुण, अर्थ और भाव जो हैं वो पर्यायवाची होते हैं। इसी भाव कोई भी हो सकता है ना, जैसे लंबाई, तो लंबाई किसमें है, अवस्था में आया। बुढ़ापा भाव है, नम्रता का भाव है, मिठास का भाव है, क्रोध का, शत्रुता, दया, करुणा आदि, ये है भाववाचक। फिर है समूहवाचक यानी कलेक्टिव नाउन। जिन संज्ञा शब्दों से व्यक्तियों या वस्तुओं के समूह का बोध हो, यानी जो एक समूह बना रहा है, उन्हें समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे सभा, तो एक व्यक्ति की सभा नहीं होती है, समूह होता है, एक से अधिक व्यक्ति। सेना, दल, संघ, कुंज, कक्षा, संसद, भीड़, टोली, मंडली आदि, यानी जो एक से अधिक व्यक्तियों का जो समूह है वो समूहवाचक संज्ञा। फिर है द्रव्यवाचक यानी मटेरियल नाउन। जिस संज्ञा से नाप तोल वाली वस्तुओं का बोध हो उन्हें द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे सोना, सोना द्रव्य है, मटेरियल है, चांदी, लोहा, दूध ये लिक्विड है, पानी, घी, तेल, मिट्टी, फल, अनाज आदि, तो ये द्रव्य हैं। तो स्टूडेंट्स, ये था एट्थ क्लास का हमारा जो फर्स्ट टॉपिक है संज्ञा। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सबने इसको अच्छे से समझा होगा। तो कल नेक्स्ट जो टॉपिक है वो हम करेंगे। धन्यवाद।